Welcome back to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम Harappa sabhyata के धार्मिक जीवन के बारे में जानेंगे। ये काफ़ी Important Question है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहला यहाँ पे जो पॉइंट आपको याद रखना वो है Harappa sabhyata और सिंधु घाटी सभ्यता एक ही सभ्यता है, ठीक है। क्योंकि जो Harappa sabhyata थी वो सिंधु घाटी के किनारे बसी थी, इसलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। अब हम देखेंगे इसका धार्मिक जीवन। तो धार्मिक जीवन में मुख्यतः हड़प्पावासी क्या करते थे, मातृ देवी की पूजा करते थे, यानी मातृ देवी की पूजा पर आधारित था। खुदाई में बहुत अधिक संख्या में नारियों की मूर्तियां मिली है, जिससे यह ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी के निवासी मातृ देवी की उपासना किया करते थे। जब हड़प्पा के स्थान की खुदाई की गई थी तब वहाँ पे क्या हुआ था, काफ़ी बड़ी मात्रा में नारियों की मूर्ति मिली थी, यानी स्त्रियों की मूर्ति मिली थी, जिससे ये पता चलता है कि क्या हुआ था, सिंधु घाटी के निवासी जो थे वो मातृ देवी की उपासना करते थे, यानी मातृ रूप की वे लोग उपासना किया करते थे। हड़प्पावासी मातृ देवी के साथ साथ देवताओं की भी पूजा करते थे। वे लोग मातृ देवी की तो पूजा करते ही थे, साथ में जो देवताएं थे उनके भी पूजा किया करते थे। मातृ देवी और देवताओं को बलि भी दी जाती थी। बलि प्रथा उस समय भी प्रचलित था, यानी मातृ देवी और जो देवताओं की पूजा होती थी उस समय, उसमें भी वे लोग बलि देते थे। धार्मिक अनुष्ठानों के लिए धार्मिक इमारतें बनाई गई होंगी, लेकिन मंदिर के प्रमाण नहीं प्राप्त होते। अब जैसे अभी हम लोगों को देखने को मिलता है क्या, जो मंदिर, लेकिन उस समय मंदिर मौजूद था शायद, लेकिन उसका कोई अवशेष या फिर कोई प्रमाण अभी तक नहीं मिला। जो उस क्षेत्र में धार्मिक इमारतें हैं, ऐसी कोई भी प्रमाण अभी तक नहीं मिला है, जिस कारण से इसे हम पूरी तरह से नहीं मान सकते कि उस समय मंदिरें मौजूद थी। अब आता है mohanjodaro से एक मोहर प्राप्त हुई जिस पर पद्मासन की मुद्रा पर एक पुरुष ध्यान की मुद्रा में बैठा हुआ है। अब क्या हुआ, खुदाई में mohanjodaro से एक मोहर मिला जिसमें पद्मासन की मुद्रा में एक पुरुष ध्यान की मुद्रा में बैठा हुआ है और इसे पशुपति महादेव का रूप माना गया और इसे पशुपति यानी महादेव का रूप माना गया, यानी उस जो सोने की मोहर थी उस पर क्या था, महादेव का रूप बना हुआ था। पशुपतिनाथ वृक्ष, लिंग, योनि और पशु आदि की भी पूजा की जाती थी।
उस समय महादेव के बहुत सारे रूपों की पूजा की जाती थी। पशुपतिनाथ, वृक्ष, लिंग, योनि और पशु इत्यादि की भी उस समय काफ़ी पूजा की जाती थी। वृक्ष पूजा काफ़ी प्रचलित थी। उस समय वृक्ष पूजा काफ़ी प्रचलित थी। अभी भी आप देख सकते हैं बहुत सारे जो त्यौहार हैं वो वृक्ष से जुड़े हुए हैं। जैसे वट सावित्री का जो त्यौहार होता है वो बट के पेड़ की पूजा की जाती है उसमें। तो अभी भी हिंदू शास्त्र में क्या है, पेड़ पौधों को काफ़ी महत्व दिया जाता है और उनकी पूजा भी की जाती है। इस काल में लोग जादू टोना, भूत प्रेत और अंधविश्वासों पर विश्वास किया करते थे। उस समय क्या था, लोग जादू टोना, भूत प्रेत और अंधविश्वासों पर अधिक ध्यान देते थे और विश्वास भी करते थे। अभी भी बहुत सारे लोग देखिएगा इन सब चीज़ों को मानते हैं। वे बुरी शक्तियों से बचने के लिए ताबीज़ धारण करते थे और वे लोग क्या करते थे, बुरी शक्तियों से बचने के लिए ताबीज़ धारण करते थे। अभी भी हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोग ताबीज़ धारण करते हैं। हड़प्पावासी कुबर वाला सांड की भी पूजा किया करते थे। हड़प्पावासी क्या करते थे, जो कुबर वाला सांड है उनकी भी पूजा करते थे। ये लोग पंछी की भी पूजा करते थे। स्वास्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा वासियों की ही then है। अभी आप देखिएगा कोई भी मांगलिक अनुष्ठान जब होता है तब उसमें एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाया जाता है। तो ऐसा माना जाता है जो ये स्वास्तिक का जो चिन्ह है वो हड़प्पा वासियों की ही then है, यानी हड़प्पा के अवशेषों में ऐसे चिन्ह प्राप्त किए गए हैं। तो यही था उनका धार्मिक जीवन, उनका धार्मिक कार्यक्रम, अनुष्ठान, क्या-क्या वे लोग क्या-क्या वे लोग पूजा करते थे, क्या वे लोग मानते थे, ये सब धार्मिक जीवन में आएगा। तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के लिए वीडियो को ज़रूर लाइक कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।